हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का stock for money YouTube channel पर। बात करने जा रहा हूं HDFC ग्रुप की एक फंडामेंटली स्ट्रांग कंपनी, पोर्टफोलियो में रखने लायक कंपनी दोस्तों, एक एसआईपी वाली कंपनी और कंपनी का नाम है HDFC limited housing development finance corporation limited. Company ने आज के दिन अपने बिजनेस रिलेटेड कुछ अपडेट यहां पर जो है एक्सचेंज को नोट फाइल करके बताया है। क्या है इसके ऊपर हम डिटेल में बात करेंगे। इसके अलावा कंपनी के और कुछ पैरामीटर को भी हम डिटेल में देखेंगे। तो आइए डायरेक्टली जो कंपनी यहाँ पर दोस्तों रिलीज किया है जो बिजनेस अपडेट, इसके ऊपर हम चलेंगे। ये देखिए आज के दिन तीन दो हज़ार बाईस कंपनी दोनों एक्सचेंज को ये बताया है। ये देखिए पहला नंबर लोन्स असाइंड, जो लोन कंपनी दिया है इसको हम इसके बारे में क्या है देखिए, during the quarter ended December इकतीस दो हज़ार इक्कीस, देखिए जो थर्ड क्वार्टर में the corporation assigned loans amounting to 7,468 crore compare to 7,076 crore in the corresponding quarter of the previous year. पिछले साल की अगर हम क्वार्टर थ्री को देखेंगे ये था 7,076 करोड़ और अब दोस्तों ये एफ वाई दो हज़ार बाईस की क्वार्टर थ्री में देखिए कंपनी लोन दिया है 7,468 करोड़ का। यहाँ पर देखिए one Y on Y basis पे कंपनी बेहतरीन लोन यहाँ पर असाइन करते हुए नजर आ रहा है। यहाँ पर लोन असाइनमेंट में एक ग्रोथ आपको वाई ऑन वाई बेसिस पे दिखेगा। नेक्स्ट है loan sold in the preceding 12 month amount. देखिए अगर हम पिछले 12 महीने की बात करेंगे ये जो लोन कंपनी बेचा है ये देखिए 27,591 करोड़ निकल के आ रहा है, जो कि प्रीवियस ईयर आफ्टर 12 मंथ ये था 16,956 करोड़। यहाँ पर भी देख पा रहे हैं 16,956 करोड़ से 27,591 करोड़ यहाँ पर भी आप देख पा रहे हैं लोन असाइनमेंट में दोस्तों 12 महीने के बाद भी एक जबरदस्त कंपनी ग्रोथ दिखाते हुए आपको दिखेगा। Gross income from dividend, dividend से भी कंपनी यहाँ पर कुछ इनकम किया था, किया है, जो कि है for the quarter ended December इकतीस दो हज़ार इक्कीस was 195 crore, previous year 2 crore था। प्रीवियस अगर पिछले साल की बात करेंगे ये सिर्फ 2 करोड़ इसको डिविडेंड के हिसाब से मिला था। During the quarter ended इकतीस दो हज़ार इक्कीस the profit on sale of investment, देखिए अपने इन्वेस्टमेंट कुछ सेल किया है जो कि इसमें से कुछ नील यहाँ पर आया, इन्वेस्टमेंट सेल कुछ यहाँ पर नहीं आया, यहाँ पर नील दर्शाए हैं। और प्रीवियस ईयर इन्होंने कुछ सेल किया था, इन्वेस्टमेंट से इनका कुछ आया था जो है 157 करोड़। यहाँ पर देखिए इस साल नील है बट प्रीवियस ईयर 157 करोड़ यहाँ पर इनका आते हुए दिखेगा। ये तमाम अपडेट जो है HDFC Limited company की ओर से निकल के सामने आ रहा है।
नेक्स्ट अगर देखेंगे thus in aggregate the corporation has a liquidity buffer of approximately 55,000 crore यहाँ पर जो लिक्विडिटी बफर अभी कंपनी मेंटेन करके रखा है। अगर हम देखेंगे दोस्तों लोन बुक के हिसाब से अगर देखेंगे कंपनी तो यहाँ पर बेहतरीन नजर आ रहा है। कंपनी यहाँ पर मुझे लगता है बाउंस बैक करते हुए दिख रहा है। बाकी अगर हम कंपनी के और कुछ पॉइंट को देखेंगे, प्राइस परफॉर्मेंस को देखेंगे, ये देखिए आज के दिन दो परसेंट की, लगभग दो परसेंट की बढ़त है, 49 पॉइंट की बढ़त यहाँ पर कंपनी दिखाया है। इसकी अगर हम 52 वीक हाई को देखेंगे ये तीन हजार इक्कीस रुपया यहाँ पर निकल के सामने आ रहा है दोस्तों। अभी भी देखिए 400 से 500 रुपया नीचे पॉइंट नीचे कंपनी ट्रेड करते हुए आपको दिखेगा। कंपनी हर गिरावट में इस कंपनी में आपको खरीद के चलना होगा दोस्तों। हर गिरावट में आप इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं। पिछले 10 साल में भी ये कंपनियां थे और आने वाले 10 साल तक भी ये कंपनियां रहेंगे दोस्तों, और ऐसा कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस तो देते ही रहेंगे। बाकी अगर हम एक चीज को दिखाऊं दोस्तों आपको, निफ्टी 50 की जो फैक्ट शीट है इसको, इसके ऊपर मैं अगर चलूं, जो रिसेंट डेटा है दिसंबर 31 2021, ये आप दिखाऊं, मैं दिखा रहा हूं मैं HDFC Limited जो है हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉर्पोरेशन का वेटेज मैं आपको दिखा रहा हूं, ये कितना निकल के सामने आ रहा है 6.17% देख पा रहे हैं, एक दो तीन चार पांचवा नंबर पे ये कंपनी आता है। पहला नंबर पे रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड तो है ही है, दस दशमलव सात सात परसेंट की वेटेज रखता है। इन्फोसिस नौ दशमलव दो तीन परसेंट की वेटेज है। HDFC बैंक आप देख पा रहे हैं आठ दशमलव पांच चार परसेंट की। आईसीआईसीआई अगर बात करेंगे six point seven eight percent की वेटेज रखता है। हाउसिंग डेवलपमेंट के पास देखिए six point one seven percent की वेटेज है। ये कंपनी अगर हिलेगा तो आप देख पा रहे हैं टोटल निफ्टी 50 में भी यहाँ पर देखिए आपको जो है गिरावट नजर आएगा दोस्तों। कंपनी अच्छा कंपनी है, बेहतरीन प्रदर्शन भी करते जा रहा है। इसकी अगर हम रिटर्न प्रोफाइल को देखेंगे, ज़्यादा कुछ रिटर्न यहाँ पर कंपनी बना के अब तक नहीं दिया है। पिछले तीन साल में सिर्फ छत्तीस दशमलव एक दो परसेंट का रिटर्न है। एक साल में देखिए दो दशमलव सिक्स थ्री परसेंट है। ईयर टू डेट one point nine three percent यहाँ पर आया है। डिलीवरी परसेंटेज क्या कर रहे हैं लोग, देखिए आज के दिन 66.12% की जबरदस्त डिलीवरी यहाँ पर उठाया गया है। एक महीने की एवरेज डिलीवरी कितना निकल के आ रहा है, 68.86%। बाकी अगर हम इसकी नंबर्स को देखेंगे, आप देखेंगे दोस्तों इंक्रीजिंग ऑर्डर में ही मिलेगा। ईयर वाइज कंपनी बढ़िया प्रदर्शन करते हुए आपको दिखेगा। देखिए थोड़ा सा स्लो डाउन हुआ था कोविड के चलते 2001 जून 2021 में। अगर हम बात करूं ये क्वार्टरली है, अगर हम एनुअल परफॉर्मेंस को देखेंगे, ये देखिए सीधे आप स्ट्रेट लाइन तो नहीं कहेंगे, देखिए इंक्रीजिंग ऑर्डर में मिलेगा। रेवेन्यू देखिए कहाँ पहुंच गया है, एक लाख एक लाख उनचालीस हजार थ्री थ्री करोड़ यहाँ पर पहुंच गया है। नेट प्रॉफिट में क्या क्या हो रहा है ये अगर मैं देखूं दिखाऊं आपको, ये देखिए ये भी थोड़ा सा नेट प्रॉफिट में कंपनी यहाँ पर तेरह हजार पाँच सौ छियासठ करोड़ दो हज़ार इक्कीस में नेट प्रॉफिट आया है, थोड़ा सा यहाँ पर घट गया है दोस्तों। बट आने वाले समय में आप देखेंगे जब सब कुछ नॉर्मलाइज होता हो, हो जाएगा तो ये कंपनियां भी बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आपको दे, दे सकते हैं। इसकी अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखेंगे, देखिए प्रमोटर कोई नहीं है यहाँ पर, एफ आई आई ज़्यादातर होल्डिंग है इनके पास, 71.95% की होल्डिंग है, आप देख पा रहे हैं। और बाकी डी आई ए की अगर बात करेंगे, ये देखिए इन्होंने 16.99% की होल्डिंग कर दिया दोस्तों, अपना होल्डिंग सितंबर क्वार्टर में बढ़ा दिया है। बाकी देखिए पब्लिक, अच्छी कंपनियां में पब्लिक नहीं रहेंगे, देखिए सिर्फ 11.06% की होल्डिंग पब्लिक के पास है। कंपनी अच्छा है, जबरदस्त कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस भी कर रहा है और आने वाले समय में भी दोस्तों ये कंपनियां तो अच्छा प्रदर्शन करेंगे ही करेंगे। बाकी दोस्तों कंप्लीट डिसीजन तो आपके खुद का ही होगा। बस आज के लिए इतना था। वीडियो अगर अच्छा लगा तो एक लाइक कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय हिंद।